कार को पाख कर दीजे प्लीज शूर इस तरफ आईए हानी हम घर आ गए फिर भी तुम अपसेट क्यों तुम्हें मज़ा नहीं है आधा समान तो पैक ही नहीं किया और हम रास्ता भी भूल गए क्या तुम थोड़े भरों से मन बन सकते हो लेकिन अगर हम भटकते नहीं और रास्ते में फसते नहीं तो हम उन जरवाहों से कैसे मिल पाते और उनके साथ ये मज़ेदार सफर कैसे करते एक बात समझनी होगी कि लोकल लोगों के साथ रहने का मौका हमें यूहीं बार-बार नहीं मिलता हनी दिखो और उन्हें तुम्हें हाथ से बना हुआ ब्रेसलेट भी दिया है खुब सूरत है ना बिल्कुल तुम्हारी तरह अरे कम से कम अब तो अस दो तुम्हारी रिंग कहा है अचली शिरुवाद सी तुम्हें ये ब्रेसलेट पसंद था और वो तुम्हें ये देना नहीं जाती थे तो आने से एक रात पहले मैंने उनके साथ ड्रिंग किया था और वो उसे बदले में देने के लिए मान गये गुसा मत हो ना एक्चली कल सुबह ही मैं एक नही रिंग खरीदने के बारे में सोच रहा था और प्रॉमिस कि वो पहले जैसे ही होगी मैंग सुनो मैंग तो इस बात पर तुमने डिवोस लिया तुम हस कैसे सकती हो मैं यह पोस्ट कर सकता हूँ तुम्हें हस ही हरी है तुम हस कैसे सकते हो तुम्हें याद है ने किलान को पाने के लिए मैंने तुम्हारी कितनी मदद की है तुम्हारे अंकल का भी डिवोस हुआ है तुम हस कैसे सकते हो जब उसने डिवोर्स मांगा तो तुमने उससे मना क्यों नहीं किया ऐसे भी शादी दो लोगों का रिष्टा होता है मुझे भी गुस्सा आता है, ओके मैं हमेशा गडगड़ा है और माफी मांगी लेकिन उसकी बाती मुझे समझ नहीं आती तो मैंने भी जाने दिया जैसे कि मझे फरक पड़ता है जितना मैं तुमें जानता हूँ कुछ दिनों के बाद तुम फिर उससे शादी के लिए भीक मांगोगे शर्ट लगा लो, दो दिन में तुम दोनों फिर से शादी कर लोगे बिल्कुल नहीं मुझे समझ नहीं आता उसने हमारी वेडिंग रिंग कैसे बेज थी तुम्हें लगता है मझे ये फालतू सब रेसलेट पसंद आएगा इसके लिए उसने अपनी वेडिंग रिंग बेज थी वो बस एक रिंग थी मैं दूसरी भी खरीद सकता था इस इस वज़े से कौन डिवार्स देता है हम गुस्से में तो कुछ भी बोल देते हैं ना जब मैंने डिवार्स कहा तो वो बिना कुछ बोले ही मान गया हमारी वेडिंग रिंग कैसे बेच सकता है वो कैलान माम मैं कैसी है वो सो गई है उसने अपने मामी पापा को डिवोस के बारे में नहीं बताया है शाहत वो वापस जाना चाहती है क्या तुम यू हाओ के पास इनके बारे में बात करने जा रही हो हम तो क्या आगे भी जाना पड़ेगा तो क्या तुम्हारा घर पे ऐसे ही आना जाना लग रहेगा उससे कोई प्रॉब्लम तो नहीं इस तरह रहने में अगर उसे प्रॉब्लम होगी तो मैं उसे छोड़ दूँगी ठीक है मार्केटिंग डिपार्टमेंट का जो भी मसला है उसके लिए वी पी सू से बात करो आप ओफिस में क्या कर रहे हैं? गॉंग मेरे घर पे रो रहा है तो मैं ओफिस आ गया अभी दोनों एक दूसरे से बहुत गुस्सा हैं मैं ने डिवोस की बारे में अपने मॉम डैट को नहीं बताया क्या गॉंग ने अपनी मॉम को अपने डिवोस की बारे में बताया है? नहीं थोड़ा टाइम निकाल कर दोनों से बात करते हैं शायद दोनों एक दूसरे को माफ कर देंगे अगर वो मिलकर बात करें? हाँ तो आपको और कोई काम है? अगर कोई काम नहीं है तो मैं अपने घर जा रही हूं तुम्हारी मॉम बिलकुल भी खुश नहीं है न? मेरी मॉम? हाँ तुम्हारी मॉम बिलकुल भी खुश नहीं है आप तो इतना स्लो रियाक्शन देते हैं अब आपको मेरी मॉम की चिंता हो रही है मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि आपसे कैशुल बाते नहीं हो पाती है तुम लोग यार कैशुल बाते कर कैसे लेते हो बस वही रोज मरा की बाते किया घर पर आपकभी अपनी मॉम से I'm sorry जब मेरी मॉम जिन्दा थी वो सिर्फ पापा के काम की बाते करती थी मॉम के गुसरने के बाद मेरी नानी को ऐसा लगा कि सारी खलती पापा की थी उन्होंने कभी मुझे पापा से मिलने नहीं दिया उस दिन के बाद से मैं अपने अंकल गॉंग और नानी के साथ ही रहा मैं बहुत चोटा था इसलिए कभी हिमत नहीं हुई कि कहीं कुछ गलत ना बोल दू मुझे डर था कि अगर गलत बोला तो उन लोगों को बुरा लग सकता है शाहिद इसलिए मुझे आज ता किस तरह की कैशुल बाते करने नहीं आई तो क्या तब से आपने अपने पापा को नहीं दिखा है एक बार सकूल की शुरुआत में वो मुझे ढूंडते हुए सकूल की गेट पे आये थे उस दिन मेरा बर्दे था वो मेरे लिए चूते लेके आये थे लेकिन नानी ने वो भेग दिये वो आखरी बार था जब मैंने उन्हें देखा था तो आप अपने पापा से अपनी मौम की वज़े से एतनी नफरत करते हैं मैं उनसे नफरत नहीं करता तो फिर आप उनसे मिलते क्यों नहीं अगर मैं उनसे मिलता तो क्या कहता आप कैशल बाते नहीं कर पाते और औक्वर्ट फील करते हैं फिर भी मैंने आपको अपनी मौम के साथ डिनर पर बुलाया देखो, मैं सब सीख लूँगा टिनर पर आप बहुत अनकमफरिटिबल थे ठीक से खाना भी नहीं खाया होगा तो क्यों ना मैं आपके लिए कुछ अच्छा बनाओ यह लीजे थेंक्यू यह लीजे थेंक्यू यह तो मीठा है यह पर यह मीठा क्यों है क्योंकि यह मीठा ही होता है क्यों कभी मीठा वाला नहीं खाया मना सॉफ्ट बीन कर्ड हमेशा salty और spicy खाया है spicy? चॉंक्विंग के लोग तो spicy खाते हैं उसका यह मतलब नहीं कि सब कुछ spicy हो क्या आप डार्क ब्राउन शुकर स्टिकी राइस को spicy बनाएंगे? बात तो सही है पर सॉफ्ट बीन कर्ड कोई dessert थोड़ी है लेकिन लोग मीठा सॉफ्ट बीन कर्ड भी बनाते हैं लेकिन जिसने इतना अच्छा food app बनाया है उसे यह नहीं बता जानना और उसे मानना दो अलग लग बाते हैं मैडम आपको नहीं लगता हमारी इन बातों का तो कोई मतलब नहीं है लेकिन मसेदार हैं मसेदार हैं मेरे पापा हमेशा कहते थे स्वादिष्ट खाना दो लोगों की चुपी तुड़वा सकता है वो कहते थे फर्क नहीं बढ़ता के नौता साउथ का खाना बहुत अलग है लेकिन जब लोग मिलते हैं तो सबसे पहले यही पूछते हैं आपने खाना खाया खाना हमारे संस्कृति और जीवन के अनुभाव इन सब के बारे में बताता है यह लोगों को जानने का अच्छा तरीका है अगर आप क्यूरेस हैं और सच में कैर करते हैं तो कैशल बाते इतने भी मुश्किल नहीं है यह मीठा बीन को टेस्टी है मुझे भी अजीब लग रहा है पेट बर गया आज रात ओफिस में रुक के काम करते हैं अगर कहीं कोई अचानक किसी काम से अंदर आ गया तो कोई नहीं आएगा चाहेगा तो भी नहीं हाँ इलक्ट्रोनिक लॉक अफ कर दिया तो काम क्या जे मेरा मन नहीं मन है नहीं है है नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है क्योंच रहते है नहीं है नहीं हम अप्दून आद आप प्सृम्ट्ट्रेश नहीं हम हम सुआ नहीं हम प्सृम्ट्रेश यज़ यूहाओ, प्रेजिडेंट जाओ ने कहा है कि वो अगले हफते आएंगे कि वो टाइम करते हैं मेरा फोन बज रहा है कि वो टाइम करें फोन तो आंसर करना पड़ेगा कि वो क्योव सक ये छो कि वो भी वो डाइम है कि वो येओा बाम मे ये झाओं कि वो-न थेओत तर्क बाम मने शॉपश्ग कारवो कि वो पना करते हैं हुआ हाँ हुआ डिरेक्टर हान हरी मुन से आ गई हाँ आ हाँ अरे तुम्हें डाक सब्सक्राइब काम का इतना प्रेशर है क्या तुम पर कल रात ये कंपनी के डॉक्यूमेंट्स लेने आया था लेकिन दर्वाजे के अंदर बंद हो गया कल रात की बात मत करो क्या हुआ बता है ऐसी कोई बात नहीं है कल रात मैं ओफिस में ओवर टाइम क मेरा कुछ काम बागी था मुझे डर है अगर काम पुरा नहीं हो तो कल डांट पड़ सकती है ठीक है कल मिलते हैं ओके ठीक है कि अब आप कि अब आप और मुझे कुछ नहीं पता है कल रात तुम सच में ओफिस में लॉक हो गये थे अरे सुनों किसीने मेरी गोजी वेरिस देखी गया यू सर केलान भी कल रात घर नहीं आए थी अरे हां शायद कल रात आपके घर कोई रुका था ना यॉश्यान प्रोग्रामिंग तीम से नेक्स वीक के थीम के बारे में पोछो ओके केलान केलान माम कल रात मैंने कमर्शल शूट का डीटेल प्लान बनाया है क्या आप उससे देखना चाहेंगे केलान माम चेक कर लीजी ना क्या तुम पहले ओफिस गई और उसनी डोर लॉक कर दिये और तुम दोनों बैच कर बस रात भर काम करते रहें अजीब हो यार ऐसे लगता है तुम लोग स्टूडेंस और एक्जाम के तेयारी कर रहे हो पूरी रात काम क्या है फोन मत देखो मुझे तो यकीन नहीं होता तुम लोग उने पूरी रात बरबाद कर दी या फिर ओफिस चोटा पड़ रहा है तुम्हारे कारनावों के जुआ ऑप्छी हो वो काले चश्मे वाला वो भी कल पूरी रात ओफिस में ही था अब कुछ बताओं मेरे पास गवा है तुम्हें मीरी घुसम सच बताओं क्या कल रात तुम दोनोंगे सिर्फ काम किया ओर कुछ भी नहीं किया बतनासा भी नहीं किया हाँ सच-च बताओं चलो चलो बताओ डिरेक्टर सू मैं अब ही फ्री हूँ आपको मार्केटिंग डिपार्टमेंट की रिपोर्ट देनी है आप सुन रही है डिरेक्टर सू मुझे तस मिनिट दीजिये डिरेक्टर सू अगर लेट हो गया तो कभी और डसकस कर सकता है इस ओके कोई बात नहीं मैं सुन रही हूँ बताईए हाँ डिरेक्टर सू एक मिनिट होल्ड कीजिये डिरेक्टर बॉम अब हम शुरू कर सकते हैं अगर कुछ इंजिस होंगे तो मैं यौश्यान को बोल दूंगी नहीं तो आप उसे डिरेक्टली भी बात कर सकते हैं ओके अच्छा कितने लोग होंगे प्लान फैनलाइज कब होगा ओके और कोई सवाल है अगर और कुछ पूछना हो तो मुझे कभी भी कॉल कर लेना है अगर ईवसेलाइज को अगर जबहां कर दोल तुमने गलत कॉंट्राक्ट भेजा है तुमने जन्यक्ताय तुमने गलत कॉंट्राक्ट भेजा है सहीवाला भेजा मेरे लिए कॉफी बना दोगी तो टॉलो ठीर, जल्दी देखो मॉम के साथ डिनर के बाद मेरे अपार्टमेंट में आ जाना, बैसे वाँ, तो डिनर के बाद अपार्टमेंट में आना, रिप्लाई दो, जल्दी मुझे देखरा आ है क्या आप मुझे अपनी असिस्टेंट बना कर अपने ले कॉफी बनवाएंगे तो क्या तुम उससे नाराज हो मीटिंग तो पहले तुमने शुरू की थी ना अब उससे कैसे ब्लेम कर रही हो मैंने कमपेनी के फाइदे के लिए मीटिंग की मुझे प्रमोट करके वीपी बना दिया इस बात से वॉंग बहुत नाराज है इसलिए उन्होंने जानबुच का लेट कॉल किया था जवाब नहीं देती तो मुश्कले और बढ़ जाती तो तुम उसे बोल देती ना कि वो तुम्हारी लीट फॉलो करे मैं वीपी बनने के लिए अभी तक मानी नहीं हूँ क्या तो तुम इसे लिए परेशान हो मुझे लगा कुछ इंपोर्टिंट होगा अच्छा, बहुत लोग बस प्रमोशन के सपने देख सकते हैं और तुम हो की शो आफ कर रही हो नहीं तुम्हें मेरी फैमली की सिच्वेशन तो पता ही है पर वो मुझे वीपी बनाना ही चाहते हैं अकर मैं मना कर दू, तो वो गुस्ता हो जाएंगे मुझे लगता है, वो इसलिए गुस्ता करता है क्योंकि वो तुम्हारी कैर करता है देखो ज्यादा तर मर्द यहीं चाहेंगे कि उनके पत्निया पूरे टाइम घर पर ही रहे लेकिन उसने तुम्हें प्रमोट किया क्योंकि वो तुम्हारे साथ ज्यादा वक्त बिताना चाहता है और सबसे इंपोर्टिंट है कि वो तुम पर भरोसा करता है वैल्यू करता है मुझे पता है लेकिन मेरी मौँ केलान शायद यह सुनने में अच्छा नहीं लगेगा लेकिन अगर देखा जाए तो तुम्हारी बाकी की जिन्दिगी में आखरी दम तक तुम्हारा साथ कौन देगा जबसे तुम्हारी फैमिली के साथ वो हादसा हुआ है तुम्हें मा के अलावा और कुछ नहीं दिखता ना जिन्दगी ना रिलेशन्शिप्स तुम्हारा अपना कुछ है ही नहीं हाँ यह सच है कि यह डिसिजिजन लेने से पहले योग को तुमसे पूछना चाहिए था लिकिन सोच कर देखो यह जॉब तुम्हारे लिए इसलिए भी इंपोर्टन्ट है क्योंकि यह तुम्हारी लाइफ को एक दिशा देती है सुदू आज डिनर हम सब साथ में मिलकर करेंगे अभी भी उससे गुसा हो वैसे मेरे घर और कितने दिन रहोगी क्या इतनी जल्दी में बोज बन गई तुम्हें लगता बात बदलने से प्रॉब्रम सॉल्फ हो जाएगी तुम भी तो बात बदल रही हो अब छोड़ो ना जो भी हो मुझे उसकी शकल नहीं देखनी मैं उससे पहले बात नहीं करूँगी रिलेशन्शिप में ऐसी बेकार बाते नहीं करते हैं मेरा डिवॉस मागना तुम्हें गलत लगता है तो तुम बताओ अगर तुम वहां होती क्या तुम अपनी वेडिंग रिंग किसी बेकार चीज के लिए बेच देती जब उसने मुझे ये रिंग पहनाई और मेरी तरफ देखा तुम मुझे लगा उसने जिन्दगी भर का भरोसा जीत लिया और जब मैंने उसे रिंग पहनाई मेरी लिए वो रिंग एक वादे और भरोसी की तरह थी कि मैं उसके साथ पूरी जिन्दगी रहूंगी और दूसरी तरफ वो बिना सोचे मेरी रिंग बेच आया और उसको पता ही नहीं कि मैं गुस्ता क्यूं हूं मेरा दिल तूट गया क्योंकि उसे लगता है मैं बेवज़न आराज हूँ क्योंकि पालाज नहीं आराज हूँ